नवस्कार दोस्तों मैं हूँ रवी खरकाटे और माई चैनल मेकेनिक ज्यान में आप सभी लोगा सौगत है दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे किलोसकर इंजन 4R1040TE3 इंजन का टाइमिंग कैसा सेट करते हैं दोस्तों यह इंजन फिटिंग है कैस1107 रोलर में तो दोस्तों हमारे चैनल को अभी तक स्क्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लिजिये और सस्क्राइब कर लिया हो तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों और हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल क्लिक कीजिए तो दोस्तों सबसे पहले क्रेंक का गेर फिट कर लिजिए गेर फिट करने के बाद तो दोस्तों हमने गेर बिठा दिया है क्रेंक का हम क्रेंक को घुमा कर इंजन को टॉप में ले लेते हैं और टॉप में लेने के बाद डांसिंग पोजिशन के लिए टॉप से थोड़ा पिश्टेंड डाउन होता है और crank gear के उपर जो mark है वो idle gear के तरफ ले लो दोस्तों आप सभी लोग जानती होंगे कि crank का 2 round होता है और pump का 1 round तो दोस्तों हमने इसके पहले वाली वीडियो में बताया था कि इस engine का पीछे से एक number होता है तो idle gear fitting करने के पहले हमें केम साप्ट को dancing position पे लाना होगा तो दोस्तों हमें dancing position पे लाने के लिए केम को घुमा कर पीछे का सबसे first piston है उसका दोनों rocker dancing position पे होना चाहिए उसके बाद idle gear fit कर सकते हैं उसी प्रकार इस gear में pump के gear में marking होता है तो marking वाला निसान idle gear की तरफ ले आए हम अभी आपको सभी marking दिखाएंगे gear के तो देख सकते हैं दोस्तों हमने idle gear बिठा दिया है थूड़ा सा केम wrong आ रहा है हाँ देख सकते हैं एकदम आसानी से बैठना चीए जब timing मिलाते हैं तो idle gear एकदम इजीली बैठ जाना चीए तो चलिए दोस्तों हम gear के उपर का marking दिखा देते हैं सबसे पहले यह है crank idle और यह है idle cam और यह है idle pump तो यह सारे gear का हम marking set कर दिये हैं अब हम चलते हैं पीछे की तरफ कि देखते हैं पूस्ता डान सिंग position यह है दोस्तों piston टाप से थोड़ा डाौन है कि और हम पूसरा डाल कर check कर लेते हैं रोकर डाल कर तो दोस्तों सबसे पहले हम fourth cylinder का पूछरा डाल के check करते हैं कि यह डांसिंग पोजिशन पे है या फर्ष्ट ओला डांसिंग पोजिशन पे हैं तो दोस्तों देख सकते हैं यह डांसिंग पोजिशन पे नहीं है इसका चार नंबर जाम सुरी इसका साथ नंबर रॉकर फ्री है और आठ नमबर राकर जाम रहता है और ये दोनो एकडम फ्री राकर रहता है क्योंकि दोनों लेबल है तो दोस्तों आप किलोसकर पोस्ट लेंडर इंजन का टाइमिंग सेट करना सीखी गए होंगे हमने इस इंजन का 7 पार्ट तयार किया है और यह हमारा 14 पार्ट है इसके बाद एक दो दिन बाद हम और तेन पार्ट लोट कर देंगे तो दोस्तो अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर देना दोस्तो अगर हमारी चैनल को कुसीने सबस्हाइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजे दोस्तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ